Hello everyone, welcome to MYUPSC. RPSC Assistant Professor की रेगुलर प्रिपरेशन करवा रहे थे। तीन टेस्ट ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, चौथा टेस्ट हम डिस्कस करेंगे आज। बीच में एक वीक का जरूर थोड़ा हेल्थ इशू की वजह से गैप आ गया, उम्मीद है अभी रेगुलर करवाएंगे हम। अगर आपने Test Series ज्वाइन नहीं की है तो Test Series इस नंबर पे आप कांटेक्ट करके ज्वाइन कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको, या फिर आप हमारे वेबसाइट पे जाके भी Test Series ज्वाइन कर सकते हैं। Test Series हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है और ये आपके एग्जाम तक करवाई जाएगी। ये कोर्स आपके एग्जाम तक वैलिड रहेगा। कोई भी क्वेरी है आप जरूर पूछिएगा। Let's begin. जल्दी ही आपको है जो इसका असिस्टेंट प्रोफेसर का General Studies of Rajasthan की जो हमारी बुक है उसका थर्ड एडिशन आपको देखने को मिलेगा। अभी होपफुली इस मंथ के लास्ट तक पब्लिश हो जाएगा और वो उसमें ना सिर्फ स्टडी नोट्स, स्टडी मटेरियल है बल्कि सफिशिएंट प्रैक्टिस क्वेश्चन भी है। और प्रैक्टिस क्वेश्चन वो नहीं है कि कहीं से आ, कोई एग्जाम में आए हैं ऑलरेडी, वैसा नहीं है। सब्जेक्ट वाइज जो क्वेश्चन मोस्ट प्रोबेबली जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकते हैं वो सब्जेक्ट वाइज बनाए हैं। दो एडिशन उसके ऑलरेडी आ चुके थे, तीसरा एडिशन अब आने वाला है। राजस्थान के प्रतीक चिन्ह में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ये स्टेट सिंबल है, इनमें से मिसमैच कौन सा कर रहा है वो आइडेंटिफाई करना है। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। स्टेट ट्री खेजड़ी, ये सही है। जो स्टेट फ्लावर है रोहिड़ा का फूल, ये सही है। राज्य पशु चिंकारा और ऊंट, ये भी सही है। राज्य पक्षी मोर, ये सही नहीं है क्योंकि राजस्थान का जो राज्य पक्षी है वो है great Indian bustard. Great Indian bustard जिसको गोडावण कहते हैं, वो राजस्थान का राज्य पक्षी है। इसके अलावा भी कई और सिंबल हैं, जैसे स्टेट ये राज्य गीत कौन सा है, केसरिया बालम। डांस कौन सा है, राजस्थान का राज्य नृत्य पूछा जाता है एग्जाम में कई बार, घूमर है। शास्त्रीय नृत्य कौन सा है, कथक है। और राजस्थान का स्टेट जो स्पोर्ट है, खेल कौन सा है, राज्य खेल बास्केटबॉल है। ये जो गोडावण है इसको 1981 में राज्य पक्षी घोषित किया गया था। और कई बार एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि सबसे ज्यादा ये कहाँ पाए जाते हैं, तो जैसलमेर का जो मरु उद्यान है, बारां में भी सोरसन में पाए जाते हैं, अजमेर का जो सोकलिया एरिया है वहां पे पाए जाते हैं।
इससे एक और जो क्वेश्चन बनता है वो गोडावण के प्रजनन के लिए जंतुआलय कहाँ पे है, तो वो जोधपुर में स्थित है, इनका जो प्रजनन केंद्र है। एक और जो पूछ लिया जाता है क्वेश्चन की आईयूसीएन, आईयूसीएन का एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई बार, International Union of Conservation of Nature है ये। एक्चुअली ये क्या करता है कि जो भी स्पीसीज थ्रेटेंड है, स्पीसीज है या डेंजर में है, उनके लिए एक बुक तैयार होती है, उसको बोलते हैं red data book. Red data book में कैटेगरीज होती है, तो उसमें जो गोडावण है किस कैटेगरी में है, गंभीर रूप से संकटग्रस्त कैटेगरी में गोडावण है उसमें। राज्य सरकार ने रोजगार को बढ़ावा देने के लिए किस योजना के प्रारूप को मंजूरी प्रदान की है? स्टेट गवर्नमेंट ने अभी रोजगार को बढ़ावा देने के लिए किस योजना के प्रारूप को मंजूरी दी है? अभी चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत ने ये एक योजना चालू की है जिसमें कह रहे हैं कि एक लाख लोगों को स्वरोजगार देंगे, उसमें किसी को किट, सिलाई मशीन वगैरह पाँच पाँच हजार रुपए की मदद दी जाएगी। एक लाख लोगों का टारगेट है। यह है विश्वकर्मा कामगार कल्याण योजना। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में, बी इसका करेक्ट आंसर है। रामगढ़ कुंजी सुवास संरक्षण रिजर्व किस जिले में स्थित है? ये आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए जो भी क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पॉसिबली आपके एग्जाम के लिए है वही आप according to to the syllabus. Ramgarh Kunji Suwas संरक्षण रिजर्व है, ये राजस्थान का अभी लेटेस्ट ट्वेंटी सेकेंड बाईसवां संरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया है। बाईसवां संरक्षित क्षेत्र इसी को घोषित किया गया है और ये कहाँ पे है? बारह जिले में है। इससे पहले इक्कीसवां कौन सा था? इक्कीसवां आमागढ़ में, जो झालाना में, झालाना आमागढ़ में है कंजर्वेशन एरिया, उसको घोषित किया गया था, जयपुर में है। जयपुर में कहाँ? झालाना आमागढ़। और जो बीसवां था वो सिरोही का घोषित किया गया था, वाड़ा खेड़ा। और उन्नीसवां जो कंजर्वेशन था वो बागदड़ा क्रोकोडाइल उदयपुर को किया गया था। आप Test Series ज्वाइन करते हैं, सारी लिस्ट पीडीएफ वगैरह, प्रैक्टिस टेस्ट, नोट सब कंप्लीट आपको मिल जाते हैं Test Series में। मारवाड़ हितकारिणी सभा का गठन किसने किया था? मारवाड़ हितकारिणी सभा है, इसकी स्थापना हुई थी 1921 में। उन्नीस में, 1921 में इसकी स्थापना की गई थी। इसकी देखिए दो बुक काफी चर्चा में रही है जो प्रकाशित की थी इन्होंने। एक्चुअली जो एडमिनिस्ट्रेशन था उसकी, उसको क्रिटिसाइज करने के लिए ये बुक पब्लिश हुई थी।
ये इसका गठन किया था जयनारायण व्यास ने, मारवाड़ हितकारिणी सभा का 1921 में जयनारायण व्यास ने इसकी स्थापना की थी। और ये दो बुक हैं जो कई बार पूछ लिया जाता है और इन बुक्स की वजह से ही बाद में जयनारायण व्यास और जो आनंदराज सुराणा है उनको बंदी बना के और सरकार ने दमन चक्र चलाया था। दो बुक वो मारवाड़ की अवस्था है एक तो, और दूसरा पूछा जाता है कि ये बुक किन की है, तो पोपाबाई की पोल और मारवाड़ की अवस्था, ये दो बुक इन्हीं की है। निम्नलिखित में से वह जिला जहां तीन नदियों का संगम होता है, इनमें से कौन सा जिला है जहां तीन नदियों का संगम होता है? और ये काफी फेमस प्लेस है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है इससे रिलेटेड क्वेश्चन। जो तीन नदियों का संगम है वो है बेणेश्वर धाम। बेणेश्वर धाम में तीन नदियों का संगम होता है और यहाँ पे बेणेश्वर मेला भी लगता है। कई बार पूछा जाता है बेणेश्वर मेला कहाँ लगता है, जो माघ शुक्ल पूर्णिमा के अवसर पे यहाँ बेणेश्वर मेला लगता है और तीन नदियों का संगम भी यहीं होता है, सोन, माही और जाखम, ये तीन नदियों का संगम है, यहाँ होता है बेणेश्वर धाम डूंगरपुर में। और इसको एक तरीके दूसरे तरीके से पूछ लिया जाता है कि राजस्थान का कुंभ या राजस्थान में आदिवासियों का जो महाकुंभ है वो कहाँ पे होता है, तो वो यही बेणेश्वर धाम डूंगरपुर में। अनुच्छेद एक सौ चौवन में उल्लेख है कि राज्यपाल अपने कार्यकारी अधिकारों का प्रयोग सीधे अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से कर सकते हैं, या अधीनस्थ सबऑर्डिनेट शब्द में कौन शामिल है? यह आर्टिकल 154 में लिखा हुआ है कि जो गवर्नर है वो अपने कार्यकारी जो अधिकार हैं उनका सीधे तौर पे डायरेक्ट या फिर सबऑर्डिनेट जो ऑफिसर्स हैं उनके माध्यम से कर सकता है। तो यहाँ जो सबऑर्डिनेट शब्द है इसमें कौन-कौन शामिल है, ये आर्टिकल 154 में मेंशन है। तो जो सबऑर्डिनेट है उसमें सभी मंत्री और मुख्यमंत्री शामिल हैं। केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति मंत्रालय की स्वदेश दर्शन योजना 2.0 में राजस्थान से किस जिले का चयन हुआ है? देखिए ये केंद्र सरकार की योजना है, तो आप ये ना समझे कि ये, ये नेशनल क्वेश्चन करंट अफेयर्स का है या इस तरीके से आप लोग माइंड में बिठा लेते हैं कई बार, लेकिन ऐसा नहीं है। जहाँ पे भी राजस्थान का किसी भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूप से नाम है तो वो क्वेश्चन आप, आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं एग्जाम में कि वो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, इसीलिए उसको करंट अफेयर्स या जनरल अवेयरनेस बोला जाता है। स्वदेश दर्शन योजना है, ये कब शुरू की गई थी? ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2014-15 में शुरू की थी ये।
और इसका उद्देश्य क्या था? पूरे देश में जो टूरिज्म है उसको बढ़ावा देना, यही इस योजना का है जो टारगेट था। अब ये राजस्थान का कौन सा जिला इसमें चयन हुआ है, ये वापस शुरू की है 2.0 में। इसमें जो शामिल हुआ है राजस्थान का जोधपुर और बूंदी, ये दो जिले शामिल किए गए हैं। सो डी इसका करेक्ट आंसर है। पंछीड़ा नामक लोकप्रिय गीत किसने लिखा था? ये, ये लोकप्रिय गीत है जो कर अभी तो ये ज़्यादातर ये रील्स, ट्विटर, सोशल मीडिया जमाना है, इसलिए जो गवर्नमेंट के प्रोग्राम या कल्चरल मिनिस्ट्री के प्रोग्राम होते हैं वहीं देखने को मिलता है। बाकी पहले काफ़ी फेमस था ये लोकप्रिय गीत है जो एक्चुअली ये जो पंछीड़ा लोकप्रिय गीत है ये ए, किस पे था, ये क्वेश्चन पूछा जाता है डायरेक्टली कई बार। ये जो दहेज प्रथा है, डाउरी या फिर जो घूंघट पर्दा प्रथा है, पर्दा प्रथा या जो भी कुप्रथाएं हैं स्पेशली महिलाओं से रिलेटेड, महिला शिक्षा पे भी जोर दिया गया, दिया जाए, उसको उसको अवेयरनेस को लेके, और जो कुप्रथाएं हैं महिलाओं पे जिनका डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ता है, चाहे वो दहेज प्रथा हो, पर्दा प्रथा हो या फिर एजुकेशन से रिलेटेड हो, उसके लिए था ये लोकप्रिय गीत। और ये काफ़ी फेमस भी हुआ था उस टाइम पे। इसकी कुछ लाइन आप इसकी जरूर पढ़ना, पंछीड़ा लाल आछी पड़ी और उल्टी पाठी, ऐसा कुछ है। ईश्वर ने तू भूल गयो लख चौरासी काठी, गर्भवास में दुख पायो थारे घना दिनारी घाटी, बाहर आए राम ने भूले उल्टी पड़ली पाठी, जीव जंतु ने खाए के बदन बनायो बाटी, अपने स्वार्थ कारण लाखारी गर्दन काटी। इस तरीके से है पंछीड़ा लाल आछी पड़ी और उल्टी पाठी। ये था माणिकलाल वर्मा का। ये पूछा जाता है अक्सर एग्जाम में। काफी सुंदर लोकगीत है। राजस्थान के किस जिले से कर्क रेखा गुजरती है? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की बात हो रही है, ये राजस्थान के किस जिले से गुजरती है? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया में आठ स्टेट से गुजरती है, उनमें से राजस्थान भी एक है। भारत में कर्क रेखा आठ राज्यों से होकर गुजरती है, उसमें गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एंड then Mizoram. अब राजस्थान में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का जो क्वेश्चन पूछा जाता है, राजस्थान में सूर्य की लंबवत किरणें केवल इनमें से किस जिले में पड़ती है? तो वो जिला है बांसवाड़ा।
21 जून को सूर्य की किरणें कर्क रेखा पे लंबवत पड़ती है कुशलगढ़ बांसवाड़ा में। गंगानगर में सूर्य की किरणें सर्वाधिक तिरछी और बांसवाड़ा में सूर्य की किरणें सर्वाधिक सीधी। सीधी तो बांसवाड़ा में और सबसे ज्यादा जो टेढ़ी है तिरछी कहें वो गंगानगर में पड़ती है। इसी क्वेश्चन का आंसर भी यही है कि कर्क रेखा की इनमें से किस जिले से होके गुजरती है, तो कर्क रेखा एक तो बांसवाड़ा से होके गुजरती है। अब कुछ लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे कि डूंगरपुर नहीं है तो कर्क रेखा डूंगरपुर और बांसवाड़ा राजस्थान में दो जिले हैं, वहां से होके गुजरती है। डूंगरपुर में है ये चिखली गांव है वहां से, और बांसवाड़ा जिले में है कुशलगढ़ तहसील, वहां से ये गुजरती है। राजस्थान में कर्क रेखा की जो लंबाई है टोटल ये लगभग 26 किलोमीटर है। दो चीज ध्यान रखनी है, बांसवाड़ा और डूंगरपुर जिले, डूंगरपुर का चिखली गांव और बांसवाड़ा में कुशलगढ़ तहसील। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, इसे सपोर्ट बना रहेगा और आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे। आपके एग्जाम से रिलेटेड कंप्लीट आपको पढ़ाया जाएगा और प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी। आप Test Series ज्वाइन करते हैं तो आपको स्टडी मटेरियल भी मिल जाता है complete including current affairs. Rajasthan में सीताफल, आम, वनोपज व औषधीय पादपों के लिए सेंटर फॉर एक्सीलेंस कहाँ स्थापित किया जाएगा? राजस्थान में इनके लिए सेंटर फॉर एक्सीलेंस कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? अभी रिसेंटली ये इसकी घोषणा हुई है कि ये स्थापित किया जाएगा कोटड़ा में। कोटड़ा में किया जाएगा, उदयपुर में है कोटड़ा, वहां पे ये तहसील है, यहाँ किया जाएगा कोटड़ा उदयपुर में। राजगुरु, दानगुरु, हालगुरु एवं परम गुरु नामक उपाधियां किस शासक को प्रदान की गई है? देखिए महाराजा धीराज, राय रायसन, महाराणा, राजगुरु, दानगुरु, हालगुरु, परम गुरु, चाप गुरु, ये सभी जो उपाधियां हैं ये राणा कुंभा को दी गई है। राणा कुंभा ने कई जो फोर्ट्स हैं, दुर्ग हैं, उनका निर्माण करवाया। और जो कवि श्यामलदास ने एक क्वेश्चन और पूछ लिया जाता है आपके एग्जाम में, वीर विनोद, वीर विनोद किसकी रचना है? कवि श्यामलदास ने की रचना है वीर विनोद। उसके अनुसार ऐसा माना जाता है कि जो मेवाड़ है, जो राजस्थान से बाहर के हैं उन, उन उनको नहीं पता है मेवाड़, तो उदयपुर के आसपास का जो रीजन है, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, ये ये वाला जो एरिया है ये मेवाड़ में आता है। और जो ये जोधपुर, बीकानेर इधर का जो एरिया है, जो ये वाला मारवाड़ में आता है।
हाड़ौती है, कोटा वाला एरिया हाड़ौती में आता है, झुंझुनू सीकर वाला एरिया शेखावटी में आता है। और जो मेवात रीजन है, ये अलवर साइड का जो रीजन है वो मेवात में आता है। बात कर रहे थे हम ये वीर विनोद की, तो वीर विनोद इसकी कवि श्यामलदास की रचना है। उसमें ऐसा है कि मेवाड़ के जो 84 दुर्ग हैं टोटल, चौरासी किले मेवाड़ के, उनमें से 32 फोर्ट्स महाराणा कुंभा ने बनवाए हैं। ये क्वेश्चन पूछा जाता है डिफरेंट डिफरेंट तरीके से। राणा कुंभा का एक क्वेश्चन एग्जाम में आता है। राजस्थान की सबसे कम सीमा किस राज्य की सीमा से लगती है? राजस्थान की सबसे कम सीमा किस स्टेट से लगती है? देखिए, राजस्थान की जो सबसे ज्यादा है, सबसे ज्यादा जो अंतरराज्यीय इंटर स्टेट जो बॉर्डर है सबसे ज्यादा किसके साथ है राजस्थान का? 1600 किलोमीटर है राजस्थान का मध्य प्रदेश के साथ। और सबसे कम जो इंटर स्टेट बॉर्डर है, अंतरराज्यीय सीमा राजस्थान की सबसे कम लगती है 89 किलोमीटर, ये पंजाब के साथ है। तो ये क्लियर हो गया होगा, सबसे ज्यादा राजस्थान का किस राज्य के साथ सीमा लगती है? मध्य प्रदेश, और सबसे कम पंजाब के साथ। एक क्वेश्चन और यहाँ से पूछा जाता है कि राजस्थान और पाकिस्तान के बीच अंतरराष्ट्रीय सीमा कितनी है? तो 1070 किलोमीटर राजस्थान बॉर्डर का बॉर्डर है जो पाकिस्तान से लगा हुआ है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा सबसे कम पंजाब से। ऊपर माल क्या है? ये क्वेश्चन मोस्टली एग्जाम्स में पूछा जाता है। ऊपर माल क्या है? ऊपर माल ये एक पठारी भाग है जो प्लेट्यू लैंड कह सकते हैं, प्लेट्यू है। चित्तौड़गढ़ में जो भैंसोरगढ़ है उससे लेकर भीलवाड़ा में जो बिजोलिया है, उस पर्टिकुलर जो एरिया है पूरा, उस उसका जो पठारी भाग है उसको ऊपर माल कहते हैं। जो ये लैंड है पठारी लैंड चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा के बीच का, चित्तौड़गढ़ में भैंसोरगढ़ से, भैंसरोडगढ़ से और भीलवाड़ा में बिजोलिया तक। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राजस्थान संगीत नाटक अकादमी द्वारा घोषित वर्ष 2023 के पुरस्कारों में सर्वोच्च अकादमी रत्न सम्मान किसे दिया गया है? 2023 की बात हो रही है। राजस्थान संगीत नाटक अकादमी, ये 2023 के जो अवार्ड हैं इनको जरूर पढ़िएगा। आने वाले टेस्ट में और कवर करने की कोशिश करेंगे। लेकिन जो सर्वोच्च अकादमी रत्न अवार्ड दिया गया है वो किसे दिया गया है? राजस्थान संगीत नाटक अकादमी ने अभी 2023 के पुरस्कार घोषित किए गए हैं और सर्वोच्च अकादमी रत्न सम्मान ये एक काफी फेमस है और सीनियर एक नाट्य डायरेक्टर हैं, उदयपुर के हैं ये, और इनका नाम है भानु भारती।
इनको दिया गया है। इला अरुण, इला अरुण को ये जयपुर की सुप्रसिद्ध अभिनेत्री है, गायिका है इला अरुण, इनको 2022 का फेलोशिप सम्मान प्रदान किया गया था अभी रिसेंटली, तो ये भी ध्यान रखना आपको, 2022 का फेलोशिप सम्मान इला अरुण को दिया था, 2023 का जो भानु भारती को दिया। हाल ही में हरीश चंद्र माथुर राज्य लोक सेवा संस्थान का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? राजस्थान में पिछले शायद ती, तीन चार साल का, जहां तक मैं अगर सही हूं तो वो 50-60 ट्रांसफर लिस्ट निकली है ब्यूरोक्रेट्स की, जो भी पब्लिक सर्विसेज में है, स्टेट या जो इंडियन सर्विसेज एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में, पुलिस सर्विसेज में है, 50 से ज़्यादा ट्रांसफर लिस्ट निकली है। लेकिन दो अधिकारी ऐसे थे जिनका नाम नहीं आता था लिस्ट में, उनमें से एक थे नवीन महाजन और दूसरे शायद अरविंद पोसवाल है उनका नाम, ये इनका नहीं हुआ था। लेकिन अभी जो हरीशचंद्र माथुर है, जो RPSC एग्जाम लेती है राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का, हर स्टेट में एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का एग्जाम होता है, वैसे ही राजस्थान में राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का एग्जाम होता है। जो बच्चे इसमें आरएएस में सेलेक्ट होते हैं, चाहे वो राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में हो, आरपीएस हो, अकाउंट सर्विसेज, इनका जो बेसिक ट्रेनिंग होती है, मैं फील्ड ट्रेनिंग की बात नहीं कर रहा, बेसिक ट्रेनिंग होती है वो इसी जगह होती है, हरिश्चंद्र माथुर राज्य लोक सेवा संस्थान, इसको बोला जाता है H C M RIPA, H C M RIPA है Harishchandra Mathur Rajasthan state institute of public administration. कई बार इसका क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि एच सी एम रीपा की स्थापना कब हुई थी, ये 1957 में हुई थी। और अभी इसके डायरेक्टर किसे बनाया गया है, ये आई ए एस ऑफिसर है नवीन महाजन, इनको बनाया गया है। देखिए जो एक तरफ है ये सर्किल है, इस सर्किल से इधर है एच सी एम रीपा है और इधर एम एन आई टी है। जिन्होंने नहीं देखा है अगर देखना चाहें तो काफी अच्छी जगह पे है ये। एक तरफ एम एन आई टी है जो पहले एम आर ई सी हुआ करता था और दूसरी तरफ ये रीपा है। निम्नलिखित में से कौन सा जिला राजस्थान में मरु त्रिकोण का भाग नहीं है? इनमें से कौन सा जिला है जो मरु त्रिकोण का भाग नहीं है? मरु त्रिकोण क्या है? ये डेजर्ट ट्रायंगल है, इसमें तीन जिले आते हैं, जोधपुर, जैसलमेर और बीकानेर। जोधपुर, जैसलमेर और बीकानेर, ये तीन जिले मरु त्रिकोण पर्यटक विकास से संबंधित हैं। क्वेश्चन में यही पूछा है कौन सा नहीं है। सो जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर इसका हिस्सा है, बाड़मेर मरु त्रिकोण में नहीं आता है।
इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, मरु circuit, desert circuit. Desert circuit इसमें कौन आते हैं? डेजर्ट सर्किट में जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर और बाड़मेर, ये चारों ही डेजर्ट सर्किट में आते हैं। क्वेश्चन डेजर्ट ट्रायंगल का पूछा है तो इसमें बाड़मेर शामिल नहीं है। राजस्थान विकास पर्यटन, जो राजस्थान पर्यटन विकास निगम है उससे रिलेटेड है, जिसको शॉर्ट में आरटीडीसी बोला जाता है। आरटीडीसी है, इसका हेडक्वार्टर जयपुर में है और इसकी स्थापना हुई है 1978 में। एक और जो स्वर्णिम त्रिकोण है उसका पूछ लिया जाता है कई बार, गोल्डन ट्रायंगल, उसमें कौन आता है? गोल्डन ट्रायंगल में दिल्ली है, आगरा है और जयपुर है, ये गोल्डन ट्रायंगल में आते हैं। जोजरी नदी का उद्गम स्थल किस जिले से होता है? जो जोजरी रिवर है ये कहाँ से, किस डिस्ट्रिक्ट से ओरिजिनेट होती है? जोजरी ये नागौर डिस्ट्रिक्ट से और इसका ओरिजिनेट होती है, ये इसका उद्गम स्थल है नागौर है। और ये इसीलिए भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है क्योंकि जो लूनी रिवर है, लूनी रिवर है, इसकी ये एकमात्र ऐसी सहायक नदी है, एकमात्र ओनली ट्रिब्यूटरी है जो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, राइट साइड से आके और ये लूनी में मर मिलती है, लूनी की सहायक नदी है लेकिन राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, अकेली यही रिवर है जोजरी, लूनी की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी, आपको ध्यान रखना है। राजस्थान में तीसरा मेगा फूड पार्क कहाँ बनाया जाएगा? राजस्थान में तीसरा मेगा फूड पार्क, देखिए पहला मेगा फूड पार्क कहाँ बनाया गया? राजस्थान में जो फूड पार्क क्या है, जो मेगा फूड पार्क है वो एग्रीकल्चर उद्योग को विकास करने के लिए ये बनाए जाते हैं। जो कृषि आधारित उद्योग हैं उनका उनको विकसित करने के लिए, उनका विकास करने के लिए मेगा फूड पार्क बनाए जाते हैं। अब राजस्थान में पहला कहाँ पे बनाया था? राजस्थान में पहला बनाया था अजमेर में। अजमेर में किस जगह बनाया था? ये रूपनगढ़ में बनाया था। दूसरा अभी निर्माणाधीन है, चल रहा है कंप्लीट। तो दूसरे का पूछा जाता है तो पलाना। पलाना किस जिले में है? बीकानेर जिले में। और ये तीसरा मेगा फूड पार्क कहाँ बनाया जाएगा? ये बनाया जाएगा जोधपुर में, मथानिया में।
मथानिया जोधपुर में। मेगा फूड पार्क के क्वेश्चन फ्रीक्वेंटली एग्जाम में पूछे जाते हैं। न्यूयॉर्क में आयोजित S W I double F festival SWIFF festival 2023 में शॉर्ट फिल्म मनहूस को सर्वश्रेष्ठ फिल्म के तौर पर नामांकित किया गया है। इस फिल्म के फिल्मकार कौन है? देखिए ये फिल्म है, इसको अभी सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए नॉमिनेट किया गया है। इसके जो फिल्मकार हैं वो कौन है? ये फिल्मकार हैं अंजलि त्रिपाठी, ये ध्यान रखना आपको। अरविंद चौधरी हैं, इन्होंने ये हाथ रुपया इनका पूछ लिया जाता है कई बार। हाथ रुपया एक सामाजिक कुरीति पे एक फिल्म बनाई थी हाथ रुपया, जो कि होता क्या, हाथ रुपया क्या होता है, उसमें जैसे लड़के और लड़की की शादी हो रही है, अब शादी के बाद शादी हो गई, शादी के बाद अचानक से अगर लड़के की डेथ हो जाती है, जो जेंट्स है मेल है उसकी डेथ हो जाती है, तो जो लड़की है उसकी शादी उस लड़के के छोटे भाई या कुणबे खानदान में किसी भी उस सेम उम्र हम उम्र लड़के से करा दी जाती है, उसको बोलते हैं हाथ रुपया। ये फिल्म बनाई थी अरविंद चौधरी ने, काफी चली थी, ये चर्चा में रही थी। बाकी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है बी अंजलि पाठक, अंजलि त्रिपाठी। किस नदी के पाट को स्थानीय भाषा में नाली के नाम से जाना जाता है? किस नदी के पाट को लोकल नाली कहा जाता है लोकली? ये है घग्गर रिवर। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। घग्गर रिवर को स्थानीय भाषा में नाली के नाम से भी जाना जाता है। घग्गर रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती है? ये हिमाचल प्रदेश में जो कालका है, कालका हिमाचल प्रदेश से ओरिजिनेट होती है, उद्गम स्थल वही है इसका। शिवालिक पहाड़ियां हैं, शिवालिका पहाड़ियां, कालका हिमाचल प्रदेश। हिमाचल से फिर ये पंजाब, पंजाब से हरियाणा और हरियाणा से फिर राजस्थान में ये हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में, हनुमानगढ़ जिले में जो तहसील है टिब्बी, टिब्बी तहसील है, और टिब्बी तहसील में एक गांव है तलवाड़ा। तलवाड़ा जो गांव है वहां से राजस्थान में प्रवेश करती है। तो कई बार पूछ लिया जाता है घग्गर राजस्थान में कहाँ से एंटर करती है? हनुमानगढ़ जिले से। हनुमानगढ़ ऑप्शन में नहीं है तो टिब्बी तहसील से, वो भी नहीं है तो तलवाड़ा विलेज है यहाँ से। और फिर कहाँ तक जाती है? ये आगे भटनेर में विलुप्त हो जाती है, भटनेर में। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार, भटनेर का किला हनुमानगढ़, तो ए इसका करेक्ट आंसर है।
निम्न कथनों पर विचार करके सही उत्तर का चुनाव करना है। लोकसभा में राजस्थान के कुल 25 मेंबर हैं। हाँ, ये सही है। लोकसभा में राजस्थान के 25 सीटें हैं। राजस्थान में विधान परिषद के कुछ सदस्यों की संख्या 200 है। ये लेजिस्लेटिव काउंसिल राजस्थान में नहीं है, राजस्थान में असेंबली है, विधान परिषद नहीं है, विधानसभा है राजस्थान में। और ये सही है कि 200 विधानसभा में है, लेकिन विधान परिषद राजस्थान में नहीं है। लोकसभा में राजस्थान से अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की 4 और 3 सीटें हैं। अनुसूचित जाति की 4 और अनुसूचित जनजाति की 3 सीटें हैं। ये स्टेटमेंट भी सही है। राज्य के राज्यपालों की केंद्र द्वारा नियुक्ति के प्रावधान को लिया गया है। ये भी आपके स्टेट पॉलिटी से ही जुड़ा हुआ क्वेश्चन है राज्यपाल का। आप इस तरीके के क्वेश्चन भी जरूर पढ़ें, ये आते हैं एग्जाम में बाद में। जो राज्यपाल की अपॉइंटमेंट ये सेंट्रल गवर्नमेंट राज्यपाल की नियुक्ति करती है, वो इसका प्रावधान कहाँ से लिया गया है? ये कनाडा से लिया गया है। आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको रेगुलर और टेस्ट करवाते रहेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा 3 या अधिक बार राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे हैं? अभी जो चीफ मिनिस्टर है अशोक गहलोत, वो भी तीसरी बार टर्म है उनका। अब इनमें से कौन रहे हैं? भैरव सिंह शेखावत, मोहनलाल सुखाड़िया, हरदेव जोशी, ये 3 या 3 बार से ज़्यादा मुख्यमंत्री रह चुके हैं। शिवचरण माथुर ये 3 या 3 बार से ज़्यादा नहीं रहे हैं। सी इसका करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा समूह राजस्थान की पर्वत चोटियों की उनकी ऊंचाई के अनुसार अवरोही क्रम में सही क्रम दिखाता है? अवरोही क्रम क्या होता है? बढ़ते से घटता क्रम, ज्यादा से कम। सो इनमें से कौन सा जो माउंटेन पीक है राजस्थान का, माउंटेन ये जो पर्वत चोटियां हैं उसकी हाइट सबसे ज्यादा है, देन फिर उससे कम सेकंड नंबर, देन उससे कम, इस तरीके से सेट करना है। देखिए ये 100% एक क्वेश्चन अरावली रेंज से या माउंटेन रेंजेज से पूछा जाता है, कम से कम एक दो भी आ जाते हैं कई बार। राजस्थान में जो हाईएस्ट माउंटेन पीक है वो गुरु शिखर है, हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। सिरोही जिले में है राजस्थान का सबसे ऊंचा जो माउंटेन पीक है गुरु शिखर, अरावली में 1722 मीटर सिरोही जिले में। दूसरे नंबर पे कौन सा आता है? गुरु शिखर के बाद दूसरे नंबर पे आता है शेर आता है, और शेरगढ़ भी पूछा जाता है कई बार, या शेर दे दिया जाता है, कंफ्यूज नहीं होना आपको। ये 1597 मीटर इसकी हाइट है और ये भी सिरोही जिले में है। तीसरे नंबर पे जो आता है वो दिलवाड़ा है। दिलवाड़ा 1442 मीटर है और ये भी सिरोही जिले में है। तो तीनों टॉप जो हाइट की सबसे ऊंची चोटियां हैं, गुरु शिखर, सेल और दिलवाड़ा, शेर और दिलवाड़ा ये सिरोही जिले में है। जो दिलवाड़ा है इस पे एक प्रसिद्ध जैन मंदिर भी है। ये पूछा जाता है कई बार कि प्रसिद्ध जैनियों का मंदिर इनमें से किस जगह है, तो दिलवाड़ा सिरोही में है। चौथे नंबर पे जो आती है वो है उदयपुर में जरगा। पांचवे पे जो आती है वो अचलगढ़ है। इस तरीके से आप जरूर पढ़िएगा। कई बार पूछ लिया जाता है कि जो नदर्न अरावली है उसका सर्वोच्च पीक कौन सा है, तो नदर्न अरावली उत्तरी अरावली का सर्वोच्च पीक रघुनाथगढ़ है, वो सीकर में है। कई बार पूछ लिया जाता है कि जो मिडल अरावली है उसका सर्वोच्च पीक कौन सा है, ये मोरामजी टाडगढ़ है अजमेर में, वो मिडल अरावली का सबसे पीक है। कई बार इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। अब इस क्वेश्चन की बात करते हैं तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा टाडगढ़, खो, बिलाली, रोजा बाकर, ये इसका सही करेक्ट आंसर आएगा, क्योंकि जो टाडगढ़ है ये अजमेर में ही है, मोरामजी टाडगढ़ 934 मीटर। इसके बाद है खो है, ये जयपुर में है 920 मीटर। तीसरा ये खो बिलाली हो गया। उसके बाद में जो रोजा बाखर है, खो और बिलाली, जो इसके बाद में बिलाली है ये अलवर में है, खो जयपुर में है, बिलाली अलवर में है, और जो रोजा बाखर है ये जालोर में है 730 मीटर। तो अरावली के जो पीक्स हैं वो जरूर पढ़िएगा तमाम आप, और किस जिले में है। हाल ही में लोकसभा अध्यक्ष द्वारा ओम बिरला द्वारा विमोचित पुस्तक प्रणवीर प्रताप के लेखक कौन है? देखिए ये काफी चर्चा में रही है बुक, और ये महाराणा प्रताप के जो उनकी जीवनी, उनके परिवार, उनके संघर्ष उस पे है, और इसमें नाटक, कविता, लेख और शोध पत्रों का इसमें समावेश भी है। ये बुक किसने लिखी है? डॉक्टर शिवदान सिंह जोलावास ने ये बुक लिखी है। महाराणा प्रताप के जीवन के जो अनछुए पहलू हैं या उनका जो इतना विराट जीवन रहा है उसके बारे में है। महाराणा प्रताप के बारे में हम सभी जानते हैं, मेवाड़ से थे, उदयपुर मेवाड़ में सिसोदिया राजपूत वंश के थे। इनका जन्म कब हुआ था? 9 मई 1540 को, मई 9 1540 को इनका जन्म हुआ था। राजस्थान में जो बादल महल है, कुंभलगढ़ फोर्ट है, उसमें बादल महल है, वहां पे इनका जन्म हुआ था। कई बार पूछा जाता है विक्रम संवत कैलेंडर के अनुसार महाराणा प्रताप की जयंती, तो वो ज्येष्ठ मास में जो शुक्ल पक्ष तृतीया है उसको मनाई जाती है।
इनके पिता का नाम महाराणा उदय सिंह था। माता का नाम है जो जयवंता बाई था, जो पाली के सोनागरा अखराज की पुत्री थी। इनका विवाह किससे हुआ था? पंद्रह सौ सत्तावन में अजबदे पंवार के साथ इनका विवाह हुआ था। अमर सिंह इन्हीं के पुत्र थे। इनका उपनाम पूछ लिया जाता है कि महाराणा प्रताप का इनमें से उपनाम कौन सा है या कीका उपनाम इनमें से किसका है, तो कीका, मेवाड़ केसरी और हिंदुजा सूरज, ये तीन उपनाम हैं, ये आपको ध्यान रखने हैं। कीका, मेवाड़ केसरी, हिंदू, हिंदुआ सूरज, ये महाराणा प्रताप के उपनाम है। इनके घोड़े का नाम चेतक था। इनके हाथी है रामप्रसाद और लूणा। ये इस तरीके की चीजें आपको ध्यान रखनी है। इनका बचपन है जो भील समुदाय के साथ बीता था, और भील है जो अपने पुत्र को कीका कह के बुलाते हैं, इसीलिए महाराणा प्रताप का भी उपनाम कीका पड़ गया था। कई सारी चीजें इनसे पूछी जाती है एग्जाम से रिलेटेड है। जो अकबर के साथ इन्होंने जो अकबर ने संधि प्रस्ताव भेजे थे इनके पास, वो पूछ ले जाते हैं। जलाल खान, मान सिंह, भगवंत दास और टोडरमल के टाइम पे जो चार संधि प्रस्ताव भेजे थे राणा प्रताप को, वो पूछे जाते हैं कई बार। इसके अलावा जो राणा प्रताप से रिलेटेड आपको पढ़ना है वो दिवेर का युद्ध कब हुआ था, अक्टूबर पंद्रह सौ बयासी में, वो पढ़ना है। दिवेर का युद्ध या फिर कर्नल जेम्स टोड ने प्रताप के जो गौरव प्रतीक है, मेवाड़ का मैराथन है, या जो जगन्नाथ कछुआ की बत्तीस खंभों की छतरी मांडलगढ़ भीलवाड़ा में है उसका पूछ लिया जाता है। प्रताप ने जो चावंड में अधिकार कर लिया था, किसको हरा के अपने चावंड को अपनी राजधानी बना लिया था। बाद में महाराणा प्रताप ने चामुंडा माता का मंदिर बनवाया था लूणा चावंडिया को पराजित करके पंद्रह सौ पिचासी में। इसके अलावा ये जो चावंड है अगले अट्ठाईस वर्षों तक मेवाड़ की राजधानी रही थी। लेकिन क्वेश्चन पूछा जाता है कि चावंड को महाराणा प्रताप ने कितने सालों तक अपनी राजधानी बना के रखा था, तो चावंड बारह साल तक महाराणा प्रताप की राजधानी रही थी। निम्न में से किस ग्रंथ से रणथंभौर के चौहान शासकों की जानकारी प्राप्त होती है? रणथंभौर के चौहान शासकों की जानकारी किस ग्रंथ से मिलती है? ये हमीर महाकाव्य है, काफी महान कृति है ये। नयन चंद्र सूरी ने इस महाकाव्य में जो जैत्र सिंह और उनसे पहले के जो रणथंभौर शासक हैं उनके बारे में लिखा है। हमीर महाकाव्य नयन सूरी की रचना है ये। किसी भी तरीके से पूछा जाता है एग्जाम में। प्रताप सिंह बारहठ को किस षड्यंत्र केस के तहत जेल भेजा गया था? प्रताप सिंह बारहठ ये केसरी सिंह बारहठ के पुत्र थे। इन्होंने अपने चाचा जो जोरावर सिंह बारहठ थे उनके साथ मिलकर जो हार्डिंग था, लॉर्ड हार्डिंग, उनकी हत्या की योजना बनाई थी। होर्डिंग के जुलूस पर जोरावर सिंह ने बम फेंके और प्रताप यहाँ से फिर ये प्रताप सिंह बारहठ सिंध चले गए थे। बाद में उन्नीस सौ चौदह पंद्रह में जो बनारस कॉन्स्पायरेसी है वो उसमें इस, इन पे आरोप तय करके बरेली जेल में डाल दिया था इनको। तो ए इसका सही आंसर है।
निम्न में से कौन से युग्म जिले में एक भी नदी प्रभावित, कौन सा डिस्ट्रिक्ट का पेयर है जिनमें कोई भी नदी नहीं है? देखिए बीकानेर और चूरू दो ऐसे जिले हैं जहां कोई नदी नहीं है। ये सुमेलित करना है, ये संस्था और इनकी स्थापना कब हुई है। राजस्थान सेवा संघ 1919, देश हितैषी सभा 1877, अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद 1927 और चैम्बर ऑफ प्रिंसेज 1921। ए इसका करेक्ट आंसर आएगा। इस तरीके से आप जरूर याद रखिए, कई बार सिंगल स्टेटमेंट में पूछ लिया जाता है। कोटा के किशोर सागर तालाब में जग मंदिर का निर्माण किस रानी ने करवाया था? कोटा में जो किशोर सागर तालाब है उसमें जग मंदिर का निर्माण करवाया था ब्रिज कंवर ने। कोटा के महाराव थे दुर्जन साल सिंह, उनकी महारानी और उदयपुर की राजकुमारी थी ये ब्रज कंवर जी। तो आपको ध्यान रखना है, कोटा के जो महाराव थे दुर्जन साल सिंह और उनकी महारानी थी ये, और उदयपुर की राजकुमारी भी थी ब्रज कंवर जी। इन्होंने एक कृत्रिम आर्टिफिशियल जलाशय किशोर सागर बनवाया था। किशोर सागर में ये जग मंदिर का निर्माण करवाया था। और ये कब करवाया था? सत्रह सौ तियालीस, चौवालीस, पैंतालीस में ये निर्माण करवाया था। जाम्भोजी के उनतीस, उनतीस नियमों का पालन करने वाले अनुयायी क्या कहलाते हैं? बीस प्लस नौ, उनतीस, बीस नौ, बिश्नोई। ये गुरु जम्भेश्वर द्वारा बनाए गए 29 नियम हैं। इनका पालन इस समाज के लोग करते हैं जो बिश्नोई समाज से आते हैं। डी इसका करेक्ट आंसर है। आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, Test Series ज्वाइन कर लीजिए, आपकी रेगुलरिटी बनी रहेगी, आपको कंप्लीट सिलेबस के नोट्स मिल जाएंगे। और भी कोई क्वेरी है आप इस नंबर पे मैसेज करके पूछ सकते हैं, कमेंट सेक्शन में पूछते हैं। Thank you very much, all the very best, good luck.